हेलो फ्रेंट्स, वेलकम बैक टो माई चैनल बारूल व्लॉग्स और ग्राफ्ट आइडिया फ्रेंट्स आज आपके साथ शेयर करूंगी मैं एक मटका डेकॉरेशन आइडिया पुराने मटके को डेकॉरेट करूंगी फ्रेंट्स में तो वही कलर यूज किये और मैंने फ्रेंट्स ग्रीन कलर के डवल कॉट कर लिए था क्योंकि मटके पर डार्क कलर चाहिए था तकि डार्क कलर इसलिए था मुझे तकि इसलिवर कलर से डॉट्स मना रही हूं इस पर यह अच्छे से उभर के आए फ्रेंज देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं इस तरह से इर पास सिल्वर कलर था इसलिवर ऑइल पेंट है और देखिए कितना शाइन कर रहा है बहुत ही ओई तरह हुत है दॉट्वाह नहीं ही टेखिए के आधा शाइर पेखिए त्यार कले की सऊंदर को सब्कशाब करने यहां पर देखिए हमने मटके का एक फ्लार पास्प तयार कर लिया है बिल्कुल घर पे ही तो देखिए पुराना मटका हम किस तरह से रियूज कर सकते हैं यह देखिए नीचे मैंने स्टैंड बनाया हुआ यह भी मैंने बनाया था फ्रेंस पुराने स्पीकर्स होते थे पहले उनके अंदर का है और यह देखिए ग्रीन कलर के ऊपर डबल कोट करने के बाद कितने कितना डार्क कलर हो चुका है और यह सिल्वर कलर के डॉट्स काफी इस पर बहुत ही सुन्दर लग रहा है और किते निखर करा है इसमें लगा है फ्रेंस मैंने आर्टिफिशल प्लावर्स थी आप चाहें तो इसमें ओरिजिनल प्लांट्स भी लगा सकते हैं फ्रेंस में आपको साथी साथ एक जलक दिखा रही हूं ये मैंने पुराना मटका एक और मैंने पहले वीडियो डाली थी यह देखिए मैंने इस पे मनाला आट की इसको थोड़ा सा टाइम लगा था मुझे इसको सजाने में क्योंकि इस पर काफी बारिक काम है और देखिए यह जो मैंने अभी वीडियो शेयर की है आपके सार यह तो बहुती फटा-फट से बहुती जल्दी बनने वाला डिजाइन है और यह भी देखिए सिंपल सोबर काफ अपने अंदर भी रख सकते हैं कहीं भी लिविंग एरिया में या फिर आप पोर्च एरिया में भी रख सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले टेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो म बूले ऑख संग्छ में नेन धाए crawl झाले जरूर जोग झाले एक जरूर ख सकते हैं अजरू में